नमस्ते दोस्तों, एक प्रोफेशनल ट्रेडर की लाइफ में जो सबसे इंपॉर्टेंट टूल होता है वो है Candlestick pattern. आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक फैबुलस वीडियो जहां हम बात करेंगे the best intraday candlestick pattern के बारे में। अगर आप एक ट्रेडर हैं या sharemarket में नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए एक प्रीसियस गिफ्ट है। intraday trading में Candlestick pattern काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये पैटर्न हमें मार्केट के ट्रेंड और प्राइस मूवमेंट को समझने में हेल्प करता है। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा एक ऐसा Candlestick pattern जो इंट्राडे में मेरे लिए काफ़ी इफेक्टिव साबित हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा वो Candlestick pattern. इस Candlestick pattern का नाम है स्विंग लो ENGULFING कैंडल। इस Candlestick pattern में क्या होता है कि आपका जो पहला कैंडल होगा वो स्मॉल होगा और जो दूसरा कैंडल होगा, इसके जो नेक्स्ट वाला कैंडल होगा वो इससे बड़ा होगा। मतलब जो पहला कैंडल होगा उस कैंडल को अगले वाले कैंडल ने पूरी तरह से इंगल्फ किए हुए रहेगा, तब ये कैंडल कहलाएगा स्विंग लो ENGULFING कैंडल। अगर मान लो कोई सपोर्ट है नीचे में, तब क्या करेगा, ये जो है ये कैंडल होगा वो नीचे से वो रिजेक्शन होना चाहिए इस Candlestick में, ठीक है, नीचे से रिजेक्शन होना चाहिए, तभी मानेंगे हम इसे स्विंग लो ENGULFING Candlestick. समझ गए होंगे आप। अगर नहीं समझे तो एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको कि पहला जो कैंडल होगा वो स्मॉल होगा, दूसरा जो कैंडल होगा वो इससे बड़ा होगा, और जो पहला कैंडल होगा वो रेड होगा, दूसरा कैंडल ग्रीन होना चाहिए। जो दूसरा कैंडल का जो विक होगा नीचे से रिजेक्शन लेना चाहिए वो विक, तभी जाकर के ये स्विंग लो ENGULFING कैंडल माना जाएगा। तो आइए अब जानते हैं कि ये Candlestick chart पे फॉर्म कब होता है। तो ये जो Candlestick होता है इसे रिवर्सल Candlestick भी माना जाता है। तो ये जो Candlestick है ये तब फॉर्म होता है जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है, ठीक है, लोअर हाई लोअर लो बनाते रहता है। यहाँ देखो आप बना रहा है lower high lower low, lower high lower low, ठीक है। तो लोअर हाई लोअर लो जब बनाता है तो ये Candlestick फॉर्म होता है, तो ये मार्केट के ट्रेंड को रिवर्स कर देता है, इसलिए इसे रिवर्सल कैंडल भी माना जाता है। तो यहाँ देखो आप लोअर लो लोअर हाई बना रहा है, उसके बाद हायर हाई हायर लो बनाना स्टार्ट कर दिया। मतलब ये जो Candlestick है इसे रिवर्सल Candlestick भी माना जाता है और ये ट्रेंड को रिवर्स भी करता है। अब आते हैं इसके बियरिश वर्जन में। तो ये है इसका बियरिश वर्जन। इस Candlestick का नाम क्या है, स्विंग हाई ENGULFING कैंडल। इसमें क्या होता है, इसमें जो पहला कैंडल होता है वो ग्रीन होता है, दूसरा कैंडल रेड होता है, और पहला जो कैंडल होता है स्मॉल होता है, दूसरा कैंडल इससे बड़ा होता है, और इसको पूरा जो पहला कैंडल होता है उसको पूरा इंगल्फ किए रहता है जो दूसरा कैंडल होता है वो, ठीक है। और इसमें जो विक है वो ऊपर से मान लो यहाँ पे रेसिस्टेंस है, मान लो यहाँ पे रेसिस्टेंस है, तो ये जो कैंडल होगा ये पूरी तरह से यहाँ से जो रेसिस्टेंस है वहाँ से रिजेक्शन होना चाहिए उसको। जैसे बुलिश में हम देख रहे थे कि सपोर्ट से रिजेक्शन ले रहा था, लेकिन यहाँ पे बियरिश में हम देखेंगे रेसिस्टेंस से रिजेक्शन लेना चाहिए ये कैंडल, तभी जाकर के ये स्विंग हाई ENGULFING कैंडल माना जाएगा। तो आइए अब जानते हैं कि ये कैंडल फॉर्म कब होता है।
तो जब मार्केट।
तो जब अप ट्रेंड में होता है, यहाँ देख सकते हो आप हायर हाई हायर लो बना रहा है। जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है तब ये Candlestick बनता है और ये Candlestick पूरे ट्रेंड को रिवर्स कर देता है। यहाँ देखो आप लोअर लोअर हाई बनाना स्टार्ट कर दिया। तो जब मार्केट अप ट्रेंड में है और ये Candlestick जब ऊपर में टॉप पे बनेगा तब यहाँ पे ये जब फॉर्म होगा तब ये जो Candlestick होता है वो ऐसे ट्रेंड को रिवर्स कर देता है। तो जब यहाँ पे टॉप पे बनता है तब यहाँ पे क्या होता है, ट्रेंड रिवर्स हो जाता है यहाँ पे, इसलिए इसे रिवर्सल कैंडल भी बोलते हैं। समझ गए होंगे आप, जब मार्केट अप ट्रेंड में है और यहाँ पे टॉप पे ऐसे ये जब Candlestick बनाता है उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे वापस जो ट्रेंड होता है वो रिवर्स हो जाता है और डाउन ट्रेंड में चला जाता है। तो ये हो गया आपका स्विंग हाई ENGULFING कैंडल। तो गाइस आइए जानते हैं कि बुलिश वर्जन में ये Candlestick कैसे काम करते हैं और इसका कुछ एग्जांपल देखते हैं और बताते हैं आपको आप ये Candlestick के हेल्प से कैसे ट्रेड ले सकते हो। तो आपको मैंने बता रखा है कि ये एक intraday trading strategy है। तो मैं यहाँ पे जो टाइम फ्रेम यूज करूँगा वो है 15 मिनट। मैं 15 मिनट पे इस Candlestick pattern का यूज करूँगा। अब देखो आप यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने लगा रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट डाउन ट्रेंड में है। यहाँ पे देखो lower low lower high lower low, ठीक है, लोअर हाई फिर लोअर लो। अब क्या हुआ यहाँ पे, अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे एक swing low bullish engulfing pattern बना दिया, ठीक है, एकदम लो पे बनाया है यहाँ पे। और यहाँ पे देखो आप इसके बाद मार्केट रिवर्स हो गया यहाँ पे। ये जो है कैंडल 15 मिनट्स के हैं, तो आपको लग रहा होगा ये चार पाँच ही कैंडल बनाया है, बट ये जो है ना 15 मिनट का कैंडल है, तो बहुत अच्छा टारगेट हमें मिला है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये Candlestick यहाँ बनाया है। तो आप ये कैसे कंफर्म करोगे कि ये Candlestick वही है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल है ये स्मॉल है, ये इससे बड़ा है, इसको इंगल्फ किया है पूरा। ये जो छोटे वाले कैंडल है उसको पूरा पूरी तरह से इंगल्फ किया है यहाँ पे। और नीचे से जो विक का रिजेक्शन है वो भी है यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे विक का रिजेक्शन भी है यहाँ पे। तो हमें पहला मिल गया कि मार्केट डाउन ट्रेंड में है, उसके बाद एक ENGULFING कैंडल बनाया है, नीचे से विक का रिजेक्शन भी है, तो हम कंफर्म हो गए कि ये जो Candlestick है स्विंग लो ENGULFING pattern है, ये हम कंफर्म हो गए। अब क्या होगा, अब हम ट्रेड लेंगे। तो मैं आपको अब बताता हूँ कि ये Candlestick की मदद से आप ट्रेड कैसे लोगे। तो यहाँ पे मान लो आप ट्रेड लेते हो यहाँ पे, ठीक है, ये कैंडल जैसे ही क्लोज होगा मैं ट्रेड ले लूँगा। मेरा स्टॉप लॉस एक कैंडल का जो लो होगा वो होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी पॉइंट का मेरा स्टॉप लॉस मान लो हो गया। मेरा जो टारगेट होगा वो minimum one is to two होगा, ठीक है। वन इस टू टू तो मुझे लेना ही है, ठीक है। वन इस टू टू आप लो, आधा क्वांटिटी वहाँ निकालो, फिर बाकी जो क्वांटिटी है वो आप बाइंग प्राइस पे लगा करके छोड़ दो, क्योंकि अच्छा खासा टारगेट ये देता है। आप देखो यहाँ पे कितना टारगेट दिया है, ये वन इस टू थ्री का टारगेट दे चुका है ये, बट वन इस टू टू में अगर आप खुश हो तो आप निकल भी सकते हो, ठीक है। तो ये देखो आप कितना बढ़िया ये Candlestick काम किया। तो ये Candlestick बहुत अच्छा काम करता है अगर आप इसे इंट्राडे में यूज करते हो तो। एक और एग्जांपल देखते हैं इसका। तो यहाँ देख सकते हो आप कि ये जो कैंडल है ये मार्केट डाउन ट्रेंड में है, लोअर लो लोअर है, लोअर लो लोअर है, फिर लोअर लो बना है, ठीक है। यहाँ पे 15 मिनट पे मैं हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैंडल जो है, ये जो है ये स्मॉल कैंडल है और इससे बड़ा कैंडल यहाँ पे ये है, इसको पूरा इंगल्फ किया और नीचे से रिजेक्शन भी है वीक का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या है ट्रेड लूँगा। मेरा जो स्टॉप लॉस है वो होगा इस कैंडल का लो, मतलब 44 45 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया, मतलब प्रीमियम में मेरा 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा। आप 15 मिनट का Candlestick यूज करो तो आपका स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा होगा, मतलब 10 पॉइंट 15 पॉइंट 20 पॉइंट तक हो सकता है। अगर 20 पॉइंट से ज़्यादा स्टॉप लॉस है तो आप खुद मत लो उस ट्रेड को, लेकिन अगर आप 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले लो तो आपका टारगेट भी बड़ा होगा, ठीक है। टारगेट क्या होगा, वन इस टू टू का होगा। तो वन इस टू टू का जैसे ही होगा टारगेट, यहाँ पे देखो आप वन इस टू टू इसने यहाँ पे एक बज के पैंतालीस मिनट वाले कैंडल पे यहाँ पे मेरा मेरा जो टारगेट है वो हिट कर दिया यहाँ पे। तो ये आप समझ गए होंगे कि ये ट्रेड कैसे लेना है इस Candlestick की हेल्प से। मैंने दो एग्जांपल आपको बता दिए हैं कि आपको कैसे लेना है ये ट्रेड। स्टॉप लॉस आपका ये कैंडल का लो होना चाहिए, आपका जो टारगेट होगा वन इस टू टू होना चाहिए मिनिमम। आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हो, बट मैं मानूंगा वन इस टू टू ले सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप चाहते हो तो वहाँ आधा क्वांटिटी निकाल दो, बाकी जो हाफ क्वांटिटी है उसको आप बाद के लिए रखो, ठीक है, जब तक मार्केट आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं करता है। मैं बता दूं कि ये Candlestick मैं 15 मिनट पे यूज करता हूं और जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है और ये कैंडल जब बनता है तो मैं रिवर्सल जो ट्रेड होता है वो लेता हूँ यहाँ पे। तो ये रहा bullish version of my candlestick pattern. और अब आते हैं बियरिश वर्जन पे। तो ये जो Candlestick है ये है swing high engulfing candlestick pattern. इस कैंडल में मैंने बता रखा है आपको कि पहला जो कैंडल होगा वो स्मॉल बॉडी कैंडल होगा और दूसरा जो कैंडल होगा वो लार्ज बॉडी कैंडल होगा, इसको जो पूरी तरह से इंगल्फ किए हुए होगा, ठीक है। और दूसरा कि जो रेसिस्टेंस लेवल होगा उसको यहाँ पे रिजेक्ट कर रहा होगा ये कैंडल का जो विक होगा। तो यहाँ देख सकते हो आप रिजेक्शन भी बनाया है यहाँ पे और ये कैंडल इसको इंगल्फ भी किया है। तो ये हो गया मेरा स्विंग हाई ENGULFING pattern. आप यहाँ पे देख सकते हो ये अप ट्रेंड में है market, higher high higher low बना रहा है, यहाँ पे ये ऊपर में बनाया है। यहाँ पे मान लो ट्रेड ले लेता हूँ, जैसे बुलिश में मैंने ट्रेड लिया था वैसे ही मैं बियरिश में भी ट्रेड लूँगा। मैं स्विंग जो Candlestick होगा उसका हाई जो होगा उसके थोड़ा सा ऊपर मैं स्टॉप लॉस अपना लगाऊंगा और मेरा जो टारगेट होगा वन इस टू टू पहला होगा अब देखो दो Candlestick में ही मेरा जो है टारगेट हिट कर चुका है। एक बात मैं बता देता हूँ, अगर मार्केट ऊपर जाता है ना तो बहुत धीरे जाता है, बट अगर मार्केट नीचे गिरता है ना तो बहुत तेज़ी से गिरता है। तो आप देखो दो कैंडल में ही मेरा टारगेट अचीव हो चुका है। ये जो Candlestick pattern है उसका आप अगर बियरिश वर्जन में जाते हो ना, बहुत बेटर काम करता है। फिर फिर ये बहुत बेटर काम करता है। बुलिश में भी अच्छा काम करता है, सेवेंटी टू एटी परसेंट काम करता है, बट बियरिश में मैं मानता हूँ कि नाइन्टी परसेंट से ऊपर अच्छा काम करता है ये। और अच्छा ही काम नहीं करता है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बहुत जल्दी टारगेट अचीव कर देता है ये। बुलिश में क्या होता है ना कि बहुत धीरे धीरे, जैसे मैंने दस बजे मैंने ट्रेड लिया था यहाँ पे बुलिश में, आपने देखा होगा कि एक डेढ़ बजे मेरा टारगेट अचीव हुआ था। बट इसमें क्या होता है, इसमें मैंने अगर मान लो ग्यारह बजे लिया है तो मेरा साढ़े ग्यारह बजे तक टारगेट अचीव हो चुका है। आइए इसके एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो ये जो है ये मार्केट अप ट्रेंड में है, ठीक है। यहाँ पे जो स्विंग आया है वहाँ पे ये Candlestick बनाया है। ये आप देखो पहला कैंडल स्मॉल होगा, दूसरा कैंडल इससे बड़ा है। ऊपर से रिजेक्शन भी बहुत अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे पहला ग्रीन और दूसरा रेड है। मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जैसे ही होगा मैं ट्रेड ले लूँगा। यहाँ पे जैसे ही ये कैंडल क्लोज होगा मेरे को ट्रेड लेना है। यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस होगा यहाँ पे हाई का, तो हाई से थोड़ा सा ऊपर लेना आप। और जो मेरा टारगेट होगा मिनिमम वन इस टू टू होगा। देखो यहाँ पे भी बहुत जल्दी अचीव कर चुका है, मतलब मैंने अगर ट्रेड एक पैंतालीस में लिया है, वन फोर्टी फाइव में लिया है, तो मेरा टारगेट है वो टू फिफ्टीन में अचीव हो गया, मतलब लगभग तीस मिनट में मेरा टारगेट अचीव हो गया। तो ये आप Candlestick यूज कर सकते हो, ये बहुत बढ़िया Candlestick है, ठीक है। इसका एक्यूरेसी जो है वो सेवेंटी टू एटी परसेंट है। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट कोई भी STRATEGY काम नहीं करती है। अगर कोई आदमी आपको बोलता है, कोई ट्रेडर आपको बोलता है कि अगर कि उसका जो STRATEGY है वो हंड्रेड परसेंट काम करता है, आप जब ट्रेड लोगे तो प्रॉफिटेबल रहोगे, तो समझो वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है। हंड्रेड परसेंट कोई भी काम नहीं करता मार्केट में। अगर उसे इतना ही पता है तो वो अपनी जो जितनी भी कैपिटल है, जित-, जितना भी घर बार है, सब वो बेच करके trading में ही काम करेगा और उसके बाद उससे चार गुना पैसा बना करके नया घर खरीद लेगा। तो जो आपको बोलता है ना कि हंड्रेड परसेंट वो प्रॉफिटेबल है, वो प्रॉफिटेबल STRATEGY है, वो आपको STRATEGY क्यों बेचेगा भाई? वो करोड़ों कमाएगा ना फिर वो STRATEGY से। तो समझ जाओ आप कि वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है। लेकिन ये STRATEGY जो है वो सेवेंटी टू एटी परसेंट अच्छे से काम करता है, हंड्रेड परसेंट नहीं काम करता है। तो आप ये यूज कर सकते हो। फिफ्टीन मिनट पे आपको यूज करना है, मैंने आपको बता रखा है कि फिफ्टीन मिनट से कम में आपको यूज नहीं करना ही है, फिफ्टीन मिनट से ज़्यादा यूज नहीं करना आपको। फिफ्टीन मिनट पे ये Candlestick pattern बनते हुए ज़्यादा दिखाई देगा आपको और ये अच्छे से काम करता है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब करो हमारे चैनल द Trade Trekker को।
करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ।
Thank you so much.